नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं OnlyIAS में। हम लोग अपने Supreme Court की जजमेंट की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अगले केस पे बात करेंगे जिसका नाम है Government of NCT Delhi versus Union of India case. देखिए, इसके साथ साथ हम लोग हाई कोर्ट का जो जजमेंट आया था उसके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ हाल में जो अभी एक Act बना है इसको लेकर उसके बारे में भी बात करेंगे, जो कि पार्लियामेंट में Lok Sabha और राज्यसभा में दोनों में पास कर दिया गया है। प्रेसिडेंट के द्वारा भी उसको एसेंट दे दिया गया है, उसके बारे में जानेंगे उस Act में है क्या। बट उस डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ये जानेंगे कि स्टेट और यूटी में डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि जो हमारा ये पूरा केस है वो यूटी से रिलेटेड है और दिल्ली एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी है। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, सेंटर और स्टेट के बीच में एक फेडरल रिलेशन है, मतलब कि दोनों के बीच में पावर डिवाइडेड है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। और सेंटर और यूटी के बीच का जो रिलेशन है वो यूनिटरी है, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट का पूरा कंट्रोल है यूटी पे। चलिए हम लोग आर्टिकल 239 समझ लेते हैं कि उसमें क्या है, सो that कि हम लोग को समझने में थोड़ा आसान हो आगे। देखिए, जो आर्टिकल 239 है ये एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूटी से रिलेटेड है। देखिए, इसमें यह बोला गया है कि अब हर यूटी में एक एडमिनिस्ट्रेटर होगा जो कि प्रेसिडेंट के द्वारा चुना जाएगा, मतलब कि प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा और उसके थ्रू प्रेसिडेंट उस यूटी को गवर्न करेगा। और प्रेसिडेंट किसी भी स्टेट गवर्नर को उसके बगल के यूटी का एडमिनिस्ट्रेटर बना सकता है। जैसे कि मतलब मान लीजिए कि आपका हरियाणा एक स्टेट है, उसके बगल में चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ एक यूटी है और हरियाणा में गवर्नर अपॉइंट होता है। तो अगर प्रेसिडेंट चाहे तो गवर्नर को चंडीगढ़ का एडमिनिस्ट्रेटर बना सकता है, सो that कि वहाँ पे हरियाणा का जो गवर्नर है चंडीगढ़ को गवर्न करे। ठीक है, अब देखिए आर्टिकल 239 ए ए इंसर्ट हुआ था सिक्सटी नाइन्थ constitution Amendment Act से। अब इसके बारे में हम लोग थोड़ा जानते हैं। सो सिक्सटी नाइन constitution Amendment Act से आर्टिकल 239 ए ए इंसर्ट किया गया, जिसमें स्पेशल स्टेटस दिल्ली को दिया गया और दिल्ली का नाम National Capital Territory of Delhi रख दिया। फिर वहां के एडमिनिस्ट्रेटर को lieutenant governor का दर्जा भी दिया गया और Legislative Assembly और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाए गए। अब से दिल्ली में जो भी लेजिस्लेटिव असेंबली लॉ बनाना चाहेगी वो बना सकती है, बट स्केड्यूल 7 में जो स्टेट लिस्ट, जो कॉन्करेंट लिस्ट और यूनियन लिस्ट है, उनमें से सिर्फ स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट लॉ बना सकती है लेजिस्लेटिव असेंबली। और स्टेट लिस्ट में जो पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और जो लैंड सब्जेक्ट्स मेंशन है उन पे लेजिस्लेटिव असेंबली लॉ नहीं बना सकती। ठीक है, फिर से इसको बोलते हैं, आराम से समझते हैं इसको। देखिए, आर्टिकल 239 ए ए के तहत लेजिस्लेटिव असेंबली जो दिल्ली की होगी वो स्केड्यूल 7 के स्टेट लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट्स पे कोई भी लॉ बना सकती है। बट इसमें एक एक्सेप्शन ये है कि जो स्टेट लिस्ट होगा, पुलिस, पब्लिक ऑर्डर और लैंड के सब्जेक्ट्स पे लेजिस्लेटिव असेंबली, दिल्ली की लेजिस्लेटिव असेंबली इस पे लॉ नहीं बना सकती है। ये एक्सेप्शन है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, आर्टिकल 239 ए ए क्लॉज 4 को भी जान लेते हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेन अगर समझा जाए तो इस पे ही सारा टसल हो रहा है। अब इसमें क्या बोला गया है कि जो एलजी है वो एक्ट करेंगे सीओएम के एड एंड एडवाइस पे, ठीक है। जो कि सीओएम होंगे वो उसको हेड करेंगे चीफ मिनिस्टर, जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर होंगे वो सीओएम को हेड करेंगे और एलजी को इनकी एड एंड एडवाइस माननी पड़ेगी। बट कुछ ऐसे एक्सेप्शंस हैं जिसमें एलजी इंडिपेंडेंटली एक्ट कर सकता है। दूसरा ये दिया है कि अगर एलजी और सीओएम के बीच में, मतलब कि अगर lieutenant governor और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बीच में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है तो उस मैटर को एलजी प्रेसिडेंट को रिफर कर सकता है और जो प्रेसिडेंट का ऑर्डर होगा एलजी उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। अब देखिए इसमें इशू क्या है, कॉम्प्लिकेशन ये है कि जो ये मेंशन किया गया है कि अगर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है तो एलजी उस मैटर को भेज सकता है प्रेसिडेंट के पास। अब ये जो एम्बिग्यूटी है, ऐसे तो गव-, lieutenant governor चाहे तो हर मैटर को भेज दे, फिर तो उनका काम ही रुक जाएगा दिल्ली गवर्नमेंट का, वो काम ही नहीं कर पाएंगे। और एक्चुअल में प्रैक्टिकली यही हो रहा था। एलजी क्या कर रहे थे, उनके कोई भी डिसीजन होता था, कोई भी उनका एक्ट होता था, उसको अपने पास रिजर्व कर लेते थे। तो यही सारी जो एम्बिग्यूटी क्रिएट हुई, इसके कारण ही सारा टसल क्रिएट हुआ। अब हम लोग यही पूरा जो जजमेंट आया है हाई कोर्ट का, Supreme Court का, और जो उसके बाद बिल आया है, जो एक्ट बन गया, उसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। अब देखिए हुआ क्या, हाई कोर्ट में एक केस गया। हुआ क्या था कि अरविंद केजरीवाल ने चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट किया बिना lieutenant governor से कंसल्ट किए बिना। अब वो उस पर lieutenant governor जो थे उनको बुरा लगा, उन्होंने कहा कि आप हमसे बिना कंसल्ट किए कैसे अपॉइंट कर सकते हैं चीफ सेक्रेटरी को। और साथ ही साथ चीफ मिनिस्टर ने क्या किया, करप्शन को लेकर, ठीक है, करप्शन को लेकर एक इंक्वायरी बैठा दी, और ये भी बिना lieutenant governor के कंसर्न के किया, बिना उनसे उनके कॉन्फ्रेंस के किया। तो इसी को लेके केस चला हाई कोर्ट में। अब देखिए Delhi High Court का जजमेंट आया। Delhi High Court ने बोला कि दिल्ली जो है वो आर्टिकल 239 ए ए के आने के बावजूद भी यूनियन टेरिटरी है, इस चीज़ को दिल्ली गवर्नमेंट ना भूले। और साथ ही साथ ये भी बोला कि lieutenant governor जो है वो इंडिपेंडेंटली एक्ट कर सकता है, ये ऐसा कंपल्सन नहीं है कि काउंसिल मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस पे वो चले, क्योंकि जो एलजी है आर्टिकल 239 ए ए में ऑलरेडी मेंशन है कि जो एलजी है अपने डिस्क्रिप्शन में काम कर सकता है, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट क्या हुआ, उन्होंने जितने भी इंक्वायरी उन्होंने इनिशिएट, इनिशिएट करवाई थी बिना lieutenant governor के कॉन्फ्रेंस के, वो सारे नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिए गए, इलीगल घोषित कर दिए गए, ठीक है। देखिए इलीगल इसलिए कर दिया गया क्योंकि हाई कोर्ट ने बोला कि जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिए जाएंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा, ठीक है, दिल्ली के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा, वो सारे मैंडेटरी हैं कि उनको lieutenant governor से कॉन्फ्रेंस लेना होगा, उनकी सहमति जरूरी है। अगर lieutenant governor उसमें परमिशन देते हैं, हाँ करते हैं, तो ही वो उसको आगे प्रोसीड कर सकते हैं।
तो ये सारे डिसीजन जो थे, जो भी इनिशिएट, इनिशिएटिव लिए गए थे या जो इंक्वायरी बैठाई गई थी दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा, वो सारे कॉन्करेंस नहीं थे lieutenant governor के, मतलब कि उनसे परमिशन नहीं ली गई थी, इसलिए उन सबको इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया हाई कोर्ट के द्वारा। अब देखिए केस आया Supreme Court में, ठीक है। Supreme Court ने क्या बोला, lieutenant governor को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस पे ही चलना होगा। मतलब कि इन्होंने जो हाई कोर्ट का जजमेंट आया था उसको पूरा रिवर्स कर दिया, उसको पूरा पलट दिया। तो बेसिकली यही हुआ कि जो lieutenant governor हैं उनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस पे चलना पड़ेगा। अब जो वो एड एंड एडवाइस देंगे उसको उनको मानना पड़ेगा। अब उनका कॉन्करेंस नहीं रह गया lieutenant governor का। सो जो टसल खत्म करने के लिए Supreme Court ने एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया, एक तरीके से कह सकते हैं। उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स रखे। वो प्रिंसिपल्स क्या रखे? Supreme Court ने बोला कि दिल्ली गवर्नमेंट के पास सारी पावर्स हैं, मतलब कि वो सारे एरियाज में लॉज बना सकती हैं, बट कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि लैंड, पुलिस, पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड बिल्कुल भी वो छेड़खानी नहीं कर सकते हैं, ठीक है, जो कि हमारा आर्टिकल 239 ए में ऑलरेडी मेंशन है। अब जो एलजी होगा वो गवर्नमेंट के, मतलब कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस पे काम करेगा, बट कुछ एक्सेप्शंस हैं जिसमें कि एलजी अपने डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग काम करेगा। अब वो एक्सेप्शंस क्या हैं? अब वो एक्सेप्शंस जो हैं वो आर्टिकल 239 डबल ए में मेंशन है। वो क्या है? जो कि अलाउ करता है कि एनी इशू, मतलब किसी भी इशू को भेज सकता है प्रेसिडेंट के पास अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है एलजी और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बीच में। बट एलजी जो होगा वो बाउंड होगा जो भी प्रेसिडेंट का डिसीजन होगा, ठीक है, मतलब जो भी उन्होंने भेजा होगा मैटर प्रेसिडेंट के पास, उसके बाद प्रेसिडेंट का जो भी डिसीजन होगा तो एलजी को वो बात माननी पड़ेगी। Supreme Court ने यह भी बोला जो lieutenant governor को ये पावर मिली है प्रेसिडेंट के पास भेजने का एनी इशू, एनी इशू का मतलब एवरीथिंग नहीं है, एवरी इशू नहीं है कि आप सारे इशू को भेज दीजिए, तो ऐसे तो काम नहीं चलेगा ना। तो ये चीज़ उन्होंने स्पेसिफाई की और ये एक एम्बिग्यूटी को ख़त्म किया इस जजमेंट से कि आप एनी को एवरी इशू नहीं कह सकते, ठीक है। और Supreme Court ने यह भी बोला कि जो एलजी और गवर्नर का रोल है वो बिल्कुल डिफरेंट है। एलजी अपने आप को गवर्नर बिल्कुल ना कंसिडर करें क्योंकि दोनों का ही रोल डिफरेंट है। सो देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण जजमेंट था ये, मतलब कहीं ना कहीं कई सारी कॉम्प्लिकेशंस को दूर किया, कई सारे एम्बिग्यूटी को दूर किया जजमेंट ने। बट आप जानते हैं एज यूजुअल जितने जजमेंट्स अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ आते हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट उस जजमेंट से सहमत नहीं हो तो वो क्या करती है, Amendment ले आती है। उन्होंने अभी कुछ दिन पहले यही किया। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill 2021 ले आए। उन्होंने Government of National Capital Territory of Delhi Act 1991 को अमेंड किया। अब ये Act क्या बोलता है, ये बोलता है कि Legislative Assembly और Government of National Capital Territory of Delhi के फंक्शनिंग को डिस्क्राइब करता है। ये जो बिल है वो Legislative Assembly और lieutenant governor की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उनके सर्टेन पावर को, मतलब कि उनके सर्टेन पावर एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को अमेंड करता है। अब हम लोग जानते हैं कि इस बिल में है क्या। देखिए, आप लोग OnlyIAS का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए सो that आपको सारी पीडीएफ्स ईजिली मिल जाएं। करंट अफेयर की जो पीडीएफ्स हैं वहाँ आपको इजीली मिल जाएंगी। द हिंदू का एडिटोरियल डिस्कशन जो है उसकी पीडीएफ्स वहाँ मिल जाएंगी आपको। और जो भी यूपीएससी और स्टेट पीएससी से रिलेटेड जो भी रिक्वायर्ड पीडीएफ्स होंगी OnlyIAS की तरफ से प्रोवाइड की जाएंगी वो आपको वहाँ पे इजीली मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यूट्यूब में जो भी वीडियो आएंगी उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी और साथ ही साथ आपको उनकी पीडीएफ्स मिलेंगी। सो प्लीज़ इसको ज्वाइन कर लीजिए सो that कि आपको कन्वीनियंट हो हर चीज़ जानने में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस बिल में क्या है कि जो भी अब लॉस पास होंगे उसमें अब गवर्नमेंट की जगह lieutenant governor लिखा जाएगा, मतलब कि वो lieutenant governor के नाम पे जाना जाएगा, ना कि गवर्नमेंट के नाम पे। मतलब कि सीएम है दिल्ली के, ठीक है। अब जब दिल्ली के सीएम है तो गवर्नमेंट से क्या जाना जाता है कि दिल्ली के सीएम ने कुछ किया है, मतलब कि केजरीवाल ने किया है। बट अब कभी गवर्नमेंट का अगर कहीं पे जिक्र होगा, ठीक है, तो गवर्नमेंट से lieutenant governor जाना जाएगा। सारा दर्जा lieutenant governor को मिल गया है गवर्नमेंट वाला। देखिए, जो सबसे बड़ा इशू यहाँ पे है वो ये है कि जो एलजी को गवर्नमेंट का दर्जा दे दिया गया है, उससे क्या हुआ है कि उनको एक सुपीरियरिटी मिल गई है जो गवर्नमेंट है दिल्ली की, ठीक है। दिल्ली को गवर्नमेंट को किसने इलेक्ट किया है? उसको पब्लिक ने इलेक्ट किया है अपने वोट को देकर, ठीक है। और जो एलजी है वो एक अपॉइंटेड पर्सन है, उसको अपॉइंट किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। जब दिल्ली गवर्नमेंट को पब्लिक ने इलेक्ट किया है तो ये तो डेमोक्रेसी के खिलाफ हो गया। एक एलजी जो अपॉइंटेड है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, आप उसको सुपीरियरिटी दे रहे हैं, आप उसको एक गवर्नमेंट का कंसिडरेशन दे रहे हैं, आप उसको एज अ गवर्नमेंट कंसिडर कर रहे हैं, डेमोक्रेसी के खिलाफ हो गया ना। चलिए आगे बात करते हैं, अगला क्या है इसमें। देखिए, 1991 का जो एक्ट है वो ये बोलता है कि जो Legislative Assembly है वो अपने डे टू डे बिजनेस का असेंबली में रूल्स बना सकती है। बट जो ये 2021 का बिल्स लाई है सेंट्रल गवर्नमेंट, वो ये बोलता है कि वो रूल्स जो हैं वो rules of procedure and conduct of business in the Lok Sabha के कंसिस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। अब हम जानते हैं तीसरा जो मेंशन है, देखिए जो बिल है वो Legislative Assembly को ऐसे रूल्स बनाने से प्रोहिबिट करता है, मतलब कि मना करता है, जो कि डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है या किसी एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन पर इंक्वायरी बैठाने से रिलेटेड है, और अगर ऐसा कोई रूल पहले बना दिया गया है तो वो नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। देखिए जो ये एक्ट है 1991 का, वो ये बोलता है कि एलजी के पास ये पावर है कि वो कुछ सर्टेन बिल्स को रिजर्व कर सकता है प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए, मतलब कि वो प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए प्रेसिडेंट को भेज सकते हैं। अब वो बिल कौन से हैं? देखिए वो बिल है जो कि Delhi High Court के पावर को कम करता है, मतलब कि डिमिनिश करता है, या वो बिल जो कि प्रेसिडेंट खुद अपने आप से बोलते हैं कि रिजर्व करने को, कि वो खुद कह रहे हो कि हाँ इस बिल को रिजर्व कीजिए, या जो बिल स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर और मेंबर्स ऑफ असेंबली और मिनिस्टर के सैलरी और अलाउंस से रिलेटेड हैं, इस बिल को भी वो रिजर्व कर सकता है प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए। और जो असेंबली और NCT of Delhi के लैंग्वेज, ऑफिशियल लैंग्वेज से रिलेटेड होंगे बिल, उनको भी रिजर्व कर सकता है। अब देखिए जो ऊपर मैंने बताया ये तो रहेंगे ही रहेंगे, प्लस जो बिल 2021 आया है उसमें ये बोला गया है कि एलजी वो सारे बिल्स को भी रिजर्व कर सकते हैं प्रेसिडेंट के लिए जो कि Legislative Assembly, जो दिल्ली के Legislative Assembly के पावर के बाहर होंगे, उन सारे बिल्स को रिजर्व कर सकती है प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए। ठीक है, देखिए हमारा एक नया प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है, one year complete comprehensive UPSC preparation programme start हुआ है, उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए उसमें आपको एनसीईआरटी के चैप्टर वाइज वीडियो लेसन मिलेंगे क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक, और एनसीईआरटी के बुक वाइज टेस्ट सीरीज मिलेंगी आपको, साथ में बेसिक आंसर राइटिंग की क्लासेस भी मिलेंगी, और आपको 300 प्लस वीडियोस मिलेंगे जो कि मेन सब्जेक्ट के होंगे। साथ ही साथ आपको special answer writing classes provide कराई जाएंगी, ऐसे राइटिंग क्लासेस होंगी, उसके टेस्ट होंगे, और आठ मतलब कि एट फुल लेंथ मेंस के टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराई जाएंगी। और जो कोर हमारा होगा वो 500 घंटे की वीडियो लेसन्स होंगे प्राइम सब्जेक्ट्स के, और जो भी नोट्स होंगे OnlyIAS के वो आपको घर तक पहुंचा जाएगा डिलीवरी के थ्रू, और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराई जाएगी आपको। So it will be better कि आप इसको जल्दी जल्दी ज्वाइन कर लें सो that कि आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छी हो पाए। साथ ही साथ हम लोग ने एक और इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, Pragyan two all India GS prelims mock test है, जिसमें कि आपको ऑल इंडिया रैंक पर चलेगी, आप अपने आप को एनालाइज कर पाएंगे कि आपकी तैयारी कितनी हुई है और आप समझ पाएंगे कि किस लेवल पे आप पहुंचे हैं, और टॉपिक वाइज उसमें डिटेल एनालिसिस किया जाएगा, और जो पीडीएफ्स आपको प्रोवाइड की जाएंगी वो प्रिंटेबल होंगे, आप उसको प्रिंट करा सकते हैं और इजीली रिवीजन कर सकते हैं। चार अप्रैल 2021 से 10 बजे से ये आपके स्टार्ट होगा और इसके लिए कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, बिल्कुल ये फ्री है और हिंदी माध्यम में भी ये उपलब्ध है। सो इसमें बिल्कुल आप जरूर ज्वाइन करें क्योंकि एग्जाम भी नज़दीक है और आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा अगर आप इसको देते हैं। ऑल इंडिया रैंक भी जानेंगे, साथ ही साथ आप अपने आप को बेहतर जान पाएंगे कितनी तैयारी है आप और आप अपने लिए और क्या बेहतर कर सकते हैं, तो इसको जरूर ज्वाइन कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जो 1991 का Act है वो ये बोलता है कि सारे एग्जीक्यूटिव एक्शन जो कि गवर्नमेंट लेती है सीओएम के एडवाइस पे, मतलब कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस पे या उसके बिना, वो सभी डिसीजन जो हैं वो एलजी के नाम पे लिए जाएंगे। ठीक है, अब जो 2021 का बिल है, ठीक है, वो बोलता है कि सीओएम को कुछ एग्जीक्यूटिव डिसीजन लेने से पहले एलजी का ओपिनियन लेना अनिवार्य है, और वो एग्जीक्यूटिव मैटर्स कौन से होंगे वो एलजी खुद डिसाइड करेंगे। ठीक है, देखिए जो बिल है उसको लोकसभा और राज्यसभा में पास कर दिया गया है और साथ ही साथ प्रेसिडेंट ने भी उसको एसेंट दे दिया है। तो फाइनली ये एक Act बन गया है और इस Act को लाते हुए कहीं ना कहीं Supreme Court का जो जजमेंट था उसको नलिफाइड करने की कोशिश की गई है, क्योंकि इस Act से कहीं ना कहीं जो एलजी की पावर है उसको बढ़ा दी गई है, क्योंकि अब एलजी कहीं ना कहीं मोस्ट ऑफ द जो केसेस होंगे, most of the issue bill होंगे, उसको अपने पास रिजर्व कर सकता है प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए। सो आज हम लोगों ने आर्टिकल 239 ए ए को समझा, उसके अंदर कैसे दिल्ली Legislative Assembly बनी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बना, उसमें दिल्ली को पावर मिला, एक स्पेशल स्टेटस मिला। साथ ही साथ हमने हाई कोर्ट का जजमेंट पढ़ा, Supreme Court का जजमेंट पढ़ा, उसके बाद हमने Act पढ़ा जिसमें कि Supreme Court के जजमेंट को कहीं ना कहीं नलीफाइड करने की कोशिश की गई और lieutenant governor की पावर को बढ़ाया, बढ़ाने की कोशिश की गई। सो हम लोग ऐसे ही जजमेंट पे आगे भी डिस्कशन करेंगे, आप लोग जुड़े रहिए हम लोग से। और काफ़ी महत्वपूर्ण ये पूरा Act था और जजमेंट था, इसको प्लीज़ दोबारा देखिएगा और इसको अपने जो मेंस के आंसर राइटिंग में प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, सो that कि आपके लिए काम आए और स्कोरिंग बने। ठीक है, हम लोग अगले जजमेंट में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।